ये ये घोर अन्याए है अन्याए करना भी कभी कभी न्याए है भीश्म पिता मा देखते क्या हो उसके लंबे केश पकड़ लो जटका देकर समीन पर गिरा दो सब भूल जाओ सिर्फ वो छणी याद रखो जब अपमान की धदक्तिवी ज्वाला में तुम चले थे इसका सारा गर्व दर्पन की तरह चूर चूर कर दो महराज महराज घोर अन्याए अन्याए कैसा बड़ों की सदा छोटों को भूग तो नहीं पड़ती है मैं बेटी हूँ बेटी पराया धन मेरा जन तो मेके में हुआ लेकिन तग्दीर का फैसला ससुराल में होगा बाबा की बितिया खुई परायी जर जर बेहती है अस्वन था काहे कुरोए बाबुल मोरे छोड़ चली मैं अपना दुना राजा हो या रंक हो कोई सबने इस पर मा भी हाँ बाबा की बितिया खुई परायी जर जर बेहती है अस्वन था काहे कुरोए बाबुल मोरे छोड़ चली मैं है अपना दुनार पहले फिरीगा पहला बचन है मेरा पती पर लमेश्वर जैसे रूज फिरेगा रूजा मचन है सास ससुर्मा बाबा की जैसे जीज फिरे का जीजा मचन है मैं घर की अमरी आणा बढ़ाओं जाज फिरे का जाथ मचन है बंशे की बिल को आगे बढ़ाओं दूरी उठी है खुई बिदाई है लेखे चले है जानका बाबा की बितियां कुई पराएं जानका बिदाइ commen्ड़ाओं पाँच्वे पिरी का पाँच्वा बचन है ग्रिहा लाच्मीरिये को अरूप धरूं में पाँच्वे पिरी का पाँच्वा बचन है दीवर ननद का हाई पहर दभू में सांध्वे पिरी का पाँच्वा बचन है जब खी मरू आओं तो सुहागन परूं में सांधों बचन जो मेने लिये है राम क्रिमा से पूर करूं मैं आँच्वा बचन जो मेने लिये है मैं किसे उठके आ गई टोनी है पहुच गई है सजना के बार आँच्वा आँच्वा वह लगना है मेरा बेटा हाँ चलो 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 चांद ही चांद है घर की लक्षमी के साथ ते जोरे की लक्षमी भी तो आएगी आए नाए हमें इससे कोई मतलब दे कहेज के हम अगर इतने ही लालची होते तो मुझ खोल के निरंजन के बापु ने तो साफ साफ कह दिया इच्छा हो तो ही दीजिए पर ना ऐसा कोई जरूरी नहीं है हमें तो बस बहुरानी चाहिए सुनिए सुनिए जी पहेज कैसा मिला ठीक है मा बाबूजी कुछ नहीं है कहीं ऐसा तो नहीं कि दहेज कम मिला हो एसा हो ही नहीं सकता अरी फ़्रानी का बाप कोई ऐसा वैसा थोड़ी है दिवान साहब है अरे हाथी मरता है तो भी गधे से उचा रहता है तहेज में कोई कमी नहीं किया उन्होंने लेकिन मा बाबुजी तो ओफो छोड़ उनकी बाद उनका तुमों हमेशा पुरानी घड़ी की तर लड़का रहता है चल चल बारात आ गई आओ आओ कि अगर अगर लाइट भी चली गई ना तो तहार घर में कभी अंधेरा ना ही हो कहां पालीकुनी एकदम फीक केती है बस बस अब कहीं और किसी की नजरना लग जाए चलो बहुरानी अंतर चलो अरे रे रे ऐसे कैसे जाएगी पहले द्वार चिकाई देनी पड़ेगी अरे बहुरानी ये तो हारी बड़ी ननन है दुई चाराने देदो दो चाराने मैं क्या भिकारन दिखती हो ओ बाद भी द देदोंगी अब चलो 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 अब चलो अब चलो अब चलो नजरिया लग जाएगी मेरे बन देखो कोई मत देखो नजरिया लग जाएगी हरिया लेको कोई मत देखो नजरिया लग जाएगी मैया प्यारे को कोई मत देखो नजरिया अब हो पीच की का लगा के रख रहा हां अरे बंद करते रहे नाज गाना और फुट कहां से चल चोटे चौदरी तुम का कर रहे हो अरे हीरे को घर मा छोड़कर एक कोईले की संगत में तुहां क्या काम हाई अभी अभी दोहार साधी हुई है तुहां रात भी नहीं हुई है और तुम यहां और आई सन में जरा खयाल रखा करो नजर लग जाती है बुरी लोगन की अब चल पड़े हाऊ ऐसी बादे नक्को करो जी वरना स्वागराथ से पहले तलाख हो जाएगी अरे बने मिया तुमने शादी कर लिए हो मुझे बताया भी नहीं वह मैं चोटे चोदरी तुम अपनी फिकर करो इनकी फिकर मत करो चोला तुले भाई दूले भाई आपको आपा जान बुला रही है किसी को हिंदुस्तान बुलाता है किसी को पाकिस्तान और किसी को कब्रिस्तान अमेरे को आपा जान अला तुले भाई आपको असल में बचपन सेच ये पोट्टा पोट्टी मेरे साथ सोए मैं इच इनको पाली इसके वास्ते हाउ पाला होंगा ये लोगा तुमारा साथ सोया होंगा ये सब क्या है भाई चुप देखो बच्चो तुम लोगा बड़े हो गया ना जाकर दूस मैं और से कमरे में सो, आरे रहे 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 चुप ठीक है भाई ठीक है वाई याचि वाओ शाबबो राणी ये सब के सब कभ तक तक सोजाएंगे भाई दो तिन घंटे तो जाएंगे तब तक मैं इंतवार कर लेता इंतवार बद मुचाना ना है ना कौन सी चीज का मजा चुप चाप सो जाओ यतीम बच्चे हैं इन पर रहम कीजिए रहम करेंगे तो खुदा आपको फल ज़रूर देंगा कोई बात ने शब्बो तुम भी इंतजार करो मैं भी इंतजार करता मैं दिदी बुलाए आजा बंदिना बुलाए आजा चुनता बुलाए आजा बिंदिया बुलाए आजा मैं दुनिया हसी हो गई है मोहबत में दुनिया हसी हो गई है मोहबत में दुनिया हसी हो गई है के चन्नत ये सारी समी हो गई है ये हिथे हमेशा ये सारे नजारे ये मासम ये कलिया ये जर्लों के धारे मगर जब से हम प्यार करने लगे है मोहबत में दुनिया हसी हो गई है के चन्नत ये सारी समी हो गई है किरनों के मेले भूलों के गां किरनों के मेले भूलों के गां थी रखने लगे हैं हवाओं के पां खटाओं में जैसे बजे पसुरी सी सभी वादिया शब्नमी हो गई है मोहबत में दुनिया धसी हो गई है के चन्नत ये सारी समी हो गई है मोहबत में दुनिया धसी हो गई है के चन्नत ये सारी समी हो गई है सुनो जी चाय लाई अपके वास्ते अरे सुबह हो गई अरे शब्बो तु रात को जगाई काई को नाई बहुत ठक गई थी नाजी मैं इसलिए मैं भी सो गई मैं सोची कि आप पर जगाएंगे मेरे को मैं भी तुम्हारा इंतजार करते करते यह इंची सो गया लेकर देखो यह बात किसी को बोलो नक्को कि हमारी सुहाग रात यूँ ही गुजर गई दोस्तों में बेजती होगी ना समझे की नी समझे है हो समझ गई कोई तुमसे सुहाग रात के बार में पूछे ना तो सिर्फ हाय बोल देना सिर्फ हाय बोल दूँ हाँ हाय बोलने से सब काम हो जाएगा बन्यमिया अरे ओ बन्यमिया यह लो कबाब में हड़ा आ गया फिलता हुआ मर्द होकर और्टो जैसी हरकत करता है अरे ओ बन्यमिया चौदरी साब जल्दी से बुला रहे हैं कह रहे थे कि जिस हाल में भी हो अरे कल की राथ हमारी सुहाग राथ हम बहुत थक गए हैं हम जरा नहाद होकर फ्रेश होकर आते हैं मुख्या जी क्या जमाना आ गया है चिता की लखनिया तक मेंगी हो गई जब कोई मर जाता है तो मेरा दिल भराता है फिर मुस्से धंदा नहीं होता चलिए मुख्या जी चलिए जबकि असली धंदा तो अब शिरू करेगा यह तो मेरा बच्पन का दोस्ता मेरा लगोडिया यार पूरे काम इस जैसा शरीफ आद भी कोई नहीं था रहे कोई नहीं था बार बार एक पात कहता था कि मरने से पहले तेरा कर्दा पूरा करके जाओगा जो जी पूरा करके जाओगा इस की इच्छा पुरी नहीं हुई और अब उसकी आत्मा को कितना दुखो रहा होगा कितना दुखो रहा होगा अच्छा हुआ कि आप वकील है और भाईया की शादी आप से हो गई वर्ना वर्ना वंदना शाम हो गई है यह कोई नाने का वक्त है जाननी राथ हो तो नहाने में और भी मज़ा आता है अच्छा वह बात पुरी कर यह क्यों अच्छा हो कि मेरी शादी तेरे भाईया से हो गए बात यह है कि भाईया पर बहुत सी लड़किया मरती थी एक ठी राधी का उसने तो भाईया के लिए अपनी जान ही दे दी आप दोनों की शादी हो गई तो बहुत अच्छा हुआ बंड़ पता नहीं कितनी लड़किया जान दे दे थी चेर आपने दे लिया अरे थोरा थोरा पीना अच्छा नहीं लगता आप लोग और लेंगे तो फिर ठीक है यार पहले में शराब छूता तक नहीं था मैंने एक फिल्लम भी बनाई फिल्म का नाम शड़ाबी उसका कानी यह था कि बाबा शड़ाब मत पियो मगर वो फिल्म इतनी बुरी तरह फिलाब हुआ कि मैं खुद शड़ाब पीने लग गया देखो ना फैक्ट्री बेजना पर रह बस बैंक से तुम्हारा 20 लाख रुपे का लोन संक्शन हो चुका है अगर कहीं से तुम 10 लाख रुपे का इंतजाम कर लो तो एक हफते के अंदर तुम इनकी फैक्ट्री के मालिक बन जाओगे इतनी जल्दी दस लाख रुपे का इंतजाम अरे साहीं तुम तो इंजीनेर है फैक्ट्री तुम्हारे इलाके में है तुमको लेबर प्रॉब्लम भी नहीं होंगा मेरे से ज्यादा पैसा कमाएंगा भाई यह तो है लेकिन मुझे दस लाख रुपे देगा कौन है देख बेटा तुरे दहेज में एक लाख पीस हजार रुपे का कुल समान आया है वो भी खीच खाच कर जोडने से इतना बंता है तुई सोच बेटा यह भी कोई दहेज हुआ हम तो यह सोच कर खुश थे कि शेर का शिकार करे लेकिन हमारे नसीब में तो निकला मरा हुआ चूहा यह सब तुम्हारी वज़े से हुआ है पड़ा कह रहे थे वीवान साब का परिवार है बिना मांगे ही इतना दहेज देंगे कि घर में रखने की जगा नहीं होगी अरे तुम तो खाम का मुझे पर गरम हो रही हो मैंने नहीं मिरंजन ने कहा था उसको बोलो अरे मिरंजन कोई लाट साब है जो उसे नहीं बोलूगी बोल बेटा पर उसी का घर की राये पर लेलू दहेज रखने के लिए अरे बेटा इतना तो सोचा होता कि बच्चा भी जब तक मूझ खोल के रोता नहीं उसकी मा तब तक उसे दूब नहीं पलागी हाँ एक बात याद रख ले तू बाप के कहने पर चलेगा ना तो ऐसे ही सत्यानास होता रहेगा हर बात घूम फिरकर मुझ पर ही क्यों आ जाती है आएगी इसलिए कि हर बात की जड़ तुम हो अरे क्या हो गया है देख बैटे बात अभी पूरी तरसे बिग्री नहीं जराका से काम ने ना होगा शर्ण शर्ण वाल एक वाल बीव यहग बालती बार्टी को कुवे में डाल दो पाने को घिंचते रहो हो घिचते रहो देखा मा पिताजी ने कितना अच्छा आईडिया दिया है यह मेरा नहीं चलस पीने वाले तुम्हारे पतिजिजा इडिया है जिसने तो मैं बाल्टी मना कर यहां खुवे में लटका दिया और पाने को खीचता रहता है खीचता रहता है का बहू मैं के जाथो बहुत संदर लगरी चुरू जली चुरू पलू छी करो जल्दी वापस आजाना हाँ भावी यादे द्वार्चिकाई के दिन तुम मुझे कुछ देने वाली थी हाँ लेकिन आपने कहा था कि बाद में मांग लूगी मगर आपने तो कुछ मांगाई नहीं आज मांग लू भावी अपना यह माम ठीका मुझे देदो ना इसके लावा कुछ और मांग लीजी यह मेरी मा की आखरी निशानी है जो मेरे पास बची देना है तो यही दो वरना कुछ नहीं लोंगी अरे का कहती हो कलपीता यह उसकी मां की निसानी है अरे निसानी है तो क्या हुआ क्या यह इसे खा जाएगी बहु का जब जी करेगा पहनने का यह उसे वापस देदेगी अब ले देके एक ही तो भावी है विचारी की अब तुम भी बताओ ना बहु तुमसे न मांगे तो और किससे मांगे भाला ठीक है वापस आकर देदूंगी अरे तुमारे यहां आने तक कौनसी यहां बैठी रहेगी आखिर यह भी तो सुस्राल जाएगी दस बार तो खबर आ चुकी है कि जल्दी आजा और हम है कि भावी के मोह में पड़े हुए हैं लेकिन इने तो उमारी चिंता ही नहीं है कि यह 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 देखा कितनी खुश हो गई बैचारी मा कैसी लग रही हुँ मैं अरे वाह क्या जच्रा इस पर बुरा मत मानना बहूं चाहे जितना भी रोको सही चीज सही जगा पर पहुची जाती है हाहा चल आओ बीटी आओ चलती हूं बैठो हाहा चलती है कर दो बच्वार इस हाँ कर दो कर दो कर दो अरे डाड़ी घर में है यह काई-काई बंद करो अब मैं छस्पे नहीं आने वाली दीदी आ गए पिताजी जी जाजे और पूजा दीदी आ गए अरे पर तू कहां चली अब यह आई नमस्त पिताज आओ बेटा आओ आज सुबह से इछट पर कवा बोले जा रहा था यह नीचे पिताजी अरे इसे खतम भी करो क्या इने दर्वाजे पर ही रोके रखोगी अंदर जाने की इजाज़त तभी मिलेगी जब जी-जाजी कुछ रिश्वत देंगे यानी दुआर शेकाई यह लो एक सिक्का वो भी खोटा कुछ नहीं चलेगा अरे ओ चीचाजी उधर नहीं इधर यहाँ बैठे चीचाजी केर गए चीचाजी केर गए जी-जाजी पीट की तरफ साबुन हम लगा देते हैं इसमें कोई शरारत तो नहीं बिल्कुल नहीं अबपकोदी लगा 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 अब आपकोदी लगा लीजिए पिता जी मैं आपसे कुछ बात करना चाहता हूं कहो बेते जैसे कि आप जानते हैं मैंने इंजिनियरिंग पास करने के कहीं नौकरी करना नहीं चाहा हूं मा एक फैक्ट्री खुरना चाहता हूं इसके लिए मैंने बैंक से बीस लाग रुपे के लोन भी पास करा लिया है वा बेटे ये तो बहुत अच्छी बात है अब इसमें दस लाग रुपे अपने लगाने होंगे अगर ये काम हो गया तो तो फैक्ट्री तीन-चार मेने में ये शुरू हो जाएगी फिर तो सारा रुपे एक साल में ही वापस आ जाएगा अब कहीं हाथ पहलाने से बहतर मैंने सोचा कि क्यों ना पहले आप से ये बात की जाए पेटे आदमी अपनों से अपनी बात नहीं करेगा तो किस से करेगा लेकिन जहां तक रुपेओं का सवाल है पेटे इतने रुपे हमारे पास नहीं अगर आप अपने रिष्टेदारों से ले लेंगे तो अब तक सिर्फ इतनी ज़द बाकी रह गई है कि हमने किसी के सामने हाथ नहीं फैलाया अगर तुम लोगों के लिए हमने किसी के सामने हाथ फैला भी दिया तो उसका नतीजा कुछ नहीं निकलने वाला पेटे जब बड़ा पेड़ गिरता है न तो उसे सहरा देकर खड़ा करने वाला कोई नहीं मिलता सारे लोग उसकी लखडियां काट काट के घर ले जाने की ताक में लगे रहते हैं फिर आजकल के रिष्टेदार भी तो ऐसे ही है बेटे निरंजन बाबू अगर आपको रुपई के लिए ही शादी करनी थी तो मुझसे कर लेते मैं दस लाग दे देती तो अब शादी कर लेते हैं लाओ दस लाग ना बाबा ना कोई मुझे पहली बीवी बनाएगा तब इतनी कीमत चुकाऊंगी दूसरी बीवी तुम्हें सबकी हूँ ही क्यों अगर तुम्हारे पास सचमुष दस लाग रुपए हैं तो दो ना तौबा कीगे अगर इतने रुपए मेरे पास होते तो मैं अब ये कोठे में नजर आती चलो इतने रुपए ना सही कुछ तो बचा कर रखाई होगा कुछ तो बचा कर रख नहीं पड़ेगा परना बुड़ाबे में सितारा बाई की तर पानी लगाते रहना पड़ेगा निरंजन बाबू का पेगाम है कि वो वापस अपने काउं चले गए उन्होंने और कुछ कहा जी और कुछ नहीं कहा आप कौन है आप मेरे बारे में ना ही जाने तो बेटर है आद आप अगर दस लाख रुपे देने की हमारी हैसियत होती तो निरंजन बाबू आज हमें इस तरह छोड़कर नहीं चले जाते पिता जी कल मैं वापस जाना चाहते हूं इस तरह नहीं जाते बेटी परना लोग ये भी कहेंगे कि बेटी हमें बोज लगने लगी इसलिए हमने उसे पॉरण पीछे-पीछे भेज दिया लोगों का काम है शादी में शामिल होने लेकिन रिष्टों को निभाने का काम हमार तुम बेटी तो बहुत अची हो लेकिन उसे अची तुम बहुत अची हो लेकिन उसे अची तुम बहु हो तुम बार-बार यह एहसास दिलाती हो कि तुम जैसी अउलाद को पाकर यह दीवान कंगाल नहीं रहा धन्वान बन गया है नहीं हाँ पिताजी का क्याल रखना अची तुम बहुत अची हो जिदी आप ससुराल नहीं गई कोई आएगा तभी तो जाओंगी मैं कोई ऐसे वैसे घर की खोदी अपना सामान उठाके उठलू की तरह ससुराल चली जाओं इस तरह तो अगर यह जाना भी चाहेगी न तो भी नहीं भेजूगी पर हमारे घर कोई खाने पीने की कमी है क्या जो हमें बोज लगेगी क्यों भाबी आपको कोई पहुचाने भी नहीं आया तीवान साहब ने जवान लड़की को अकेले ही भेज दिया भाई खानदानी लोगों की बात ही निराली होती है अरे ये क्या भाउरानी अरे इस घर में खुद का बोजा उठाना मुश्किल है उपर से तुम ये बोजा उठा रही हो नहीं नहीं बने मिया ठीक है मैं यूह क्या इस बोज को उठाने को आओ चोड़े चोडरी बाउरानी आई है आप इस तरह अचानक हमें छोड़के चला है मैं तो बुरी तरह से घबरा गई थी पताने क्या हो गया दीवान साब से नहीं पूछा के क्या हुआ कि डारी की जो हालत है वो उन्होंने आपको बताई दीथी वो कभी जूट नहीं बोलते मुझे क्या मालूम था कि वो अंदर से इतने खोकले हैं वरना एक एंजिनियर को 10-15 लाग देने वाले बहुत मिल जाते हैं लेकिन आप लोगों ने तो पहले रहेज की बात बिलकुल कि सोचा था दिवान साब है विन मांगे ही बहुत कुछ मिल जाएगा वो अपना मकान गिर्वी को ही रखते थे उससे तो गिर्वी रखा जा चुका है उसी से तो हमारी शादी हो पाई है उसे बेचा भी तो जा सकता है तो फिर रहेंगे कहां और अभी नेहा की शादी भी सबको अपनी जिन्ता है तो रहे मेरी वीचु समझ में आएगा तो क्या रुप्यों के लावा जिन्दगी का और कोई मकसद नहीं हम कम पैसो में भी अपनी जिन्दगी खुशी-खुशी बिता सकते हैं और वक्त आने पर हम अपना सपना भी पूरा कर सकते हैं वक्त आता न बहू जी कलपिता के सर में इतना दर्ध है कि वो तड़प रही है इसलिए आज का खाना तुम ही बनाना जी हाँ सुना तुमने तुम्हारे बेटे ने बाल्ती को कुए में लटका कर देख लिया चुलू भर पानी नहीं निकला जिसमें तुम ढूप कर मर सको हर बात खूंब फिर के मुझ पर ही क्यों आ जाती है क्योंकि तुम्हें शॉप चर रहा है था न पीवान साब का संधी बनने का है अरे सुन रहे हो कि बहरे हो गए हो सकता है बहु कुछ शुप समाचार लाई हो शुप समाचार लाती न तो निरंजन उसके कमरे से गुच्से से बाहर नहीं निकलता अब तो मुझे कोई और आस्ता नजर नहीं आता तुम ना बहुत जल्दी थंडे पड़ जाते हो वो कैस अरे तुम्हारी अंगुठी कहा गई उसका पथर सूट नहीं कर रहा था इसलिए उसमें दूसरा लगाने को दिया बाहू भी सूट नहीं कर रही है उसका क्या करें बाहू और पथर में बहुत फर्क है पथर तो आसाने से निकल जाता है लेकिन बाहू वो खुद ही निकल वो कैसे अरे पानी भी बून बून गिरे न तो पत्थर कर जाता है और अपनी बहुत तो मिट्टी की बनी है पहली ही बारिश में गायब हो जाएगी बिल्लू भाईया आया बहुरानी बड़ा दुख दना नथनियने बोली है आथ टेबल पर खाने लगा दीजे मैं हात मुद कर आती हूँ अच्छा खाना आज भावी ने खुद अपने हाता से बनाया है लो बेटा ये लिटा अरे भाईया को भी दोना सबसी ये लिटा ये लो बेटा अरे वे इसमें नमक कितना ज्यादा हो गया थो अरे बहु तुम्हारा बस चले तो हमें जहर चता दो मा जी रहमों कुछ ज्यादा हो गया क्या कुछ नहीं बहुत ज्यादा हो गया पारी दे चोटी पारी जल्दी आप क्यों जान निकल रही है खुद ही तो बिना मा की बेटी को उठा कर लिया है अरे मा होती तो बेटी को खाने पीने के तौर तरीके सिखाती ना सब तुम्हारा एक अधरा है भोगो अप अरे मेरी तो ये समझ में नहीं आता कि सारी बाते घूं फिरकर मुझ पर क्यों हो जाती है माजी मैं फिर से खाना बना दू बस बस रहने दे बहू खाना हम बना देंगे तू सिर्फ बर्तन साफ कर दिया कर जी याद रहे मैंने बर्तन साफ करने के लिए कहा है तोड़ने फोड़ने के लिए लही बाबा की बितिया में पराई जड़ जड़ में दी है तस्वन था काहे को रोए बाबु मोरे छोड़ चली मैं अपना दूना हाई दया बिचारी के हातन की महेंदी तक नहीं छुटी है और इतना ठेर सारा काम बाप रे बाप इतने वर्तन आओ लगता है चौदरायन ने पडोसियों के बर्तन भी इदर चिमंगा लिए क्यों हमारे अपने घर में बर्तन कम है क्या वैसे भी अपना काम खुदी करना चाहिए काम करते रहने से सेहत भी ठीक रहती है और आपको नीद अच्छी आती है और एक बात तुम दोनों कान खोल कर सुलो खबरदार जो मेरे घर के मामले में तांग अड़ाई तो समझें अरे इतने बर्तन जाओ चलो यहां से आ जाते हैं पता यह कहां से मूठा के बड़े आई थे उसके हमदर्द बनके लेकिन एक बात तो है ममी क्या तुमने बिचारी को कद ज्यादा ही बर्तन दे दिये हैं अरे मैं तो और देने वाली थी ताकि राद भर घिशती रहे वैसे भी निरंजन राद भर आने वाला नहीं है वह कहां गये हैं बैंक मैनेजर से मिलने गया होगा इसी महरानी की वज़े से तो सारा मामला खराब हुआ है मैनेजर को पटाने के लिए दारू वारू पिलाएगा और सुबह को लोटेगा मा खाना तयार है अच्छा चारू मा उसे मत खाना वो कलका है और बिल्ली ने भी उसे जूटा कर दिया है अरे तो क्या इसे फेंगेगी इन्हें बुरा लग रहा है ना तो डाल दे इनकी थाली में वह फिरकर सारी बाते मुझ पर ही क्यो आ जाती है अरे मेरे कहने का मतलब ये था इसे बहु तो खा सकती है के हाँ हाँ वो की नहीं खा सकती हो तो है ही जूठन खाने लायक हाँ उसके लिए रख दे बिल्ली का जूठा खाएगी तो बिल्ली की तरह बेवफा हो जाएगी तब ये घर भी जल्दी से चोड़ देगी संससे सुरे माँ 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 की जेजी बहु क्या बात है माजी मैं आप लोगों से कुछ कहने आयों कहो मुझे मालूम है कि मैं जितना सहूंगी आप उतना ही ज्यादा जुल्म करती जाएगी फिर भी मैं आपका हर जुल्म सहती जाऊंगी अगर आप ये सोचती है कि आपके जुल्म करने से मैं ये घर छोड़ दूँगी तो आप ये गलत सोच रही है एक बात याद रखिये मैं इस घर में कोई शोभा की चीज नहीं जो बाहर निकाल कर फैक दी जाए मैं इस घर की दीवार या छट भी नहीं जो तोड़ कर नई बना ली जाए मा जी मैं तो इस घर का आंगन हूं जो इस घर से कभी अलब नहीं की जा सकती देखा देखा कैसे मुँपर चोट करके चली गई सब तुम्हारी वज़े से हुआ है मैं यह समझ भी नहीं आता कि हर बात घूम फिर का मुझ पर क्यों आ जाती है सबसे पहले तुम ही गए थे न उसे देखने और आकर बोले साथ शाथ सरस्वती है अभी का रूप देखा तुरका लग रही थे अब तो इसे निरंजन से ही ठीक कराना होगा भला क्यों मैं मुखडे से घुंगता उठाओं भला क्यों मैं आचलता परदा गिराओं अजे तुम जैसे दामाद देजनों के लिए मैं ये देर क्यों लुटाओं ये जा क्यों लुटाओं अजे तुम्टाओं आख रखा अर्वाओं प्रम लुटाओं प्रम लुटाओं तुम तो पर देती हो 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 कोई निर्मोही कोई बेदर्दि कोई रसिया है कोई मत वाला कोई निर्मोही कोई बेदर्दि कोई रसिया है कोई मत वाला सारे दोलत वाले है पर कोई निर्मोही कोई बेदर्दि सचे प्यार का तंभरते हो जूटी पत में खाते हो सुभात वेड अपनी अपनी घर लोट जाते हो तुम तो पर देसी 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 बिन पूलों की बिन रंगों की बिन खुश्बों की मैं हूँ एक डाली बिन खुश्बों की मैं हूँ एक डाली तुम रालों की तनहाई में दिल और जान लुटाते हो तुम तो पर देती हो तुम तो पर देती हो ए परवानों शाम ठले तुम इचिती वूए आशिरू ये है रेन बसीरा आतीरा मत दिताती हो तुम तो पर देती हो जुम तो पर देती हो तुम तो पर देती हो भाइट जब में अंदर गया तो उसका खून हो चुका था ये सच है कि मैं मीना भाई के कोटे पे गया था इसलिक की लेकिन में लगरे है कि मानो मैं ने उसका खून है इकए ये इसमें में एक खून शाज़न acces की गई ये क मैं वे मुलाकाद जाओ ए पूश्य मार नहीं चाहता है मुलाकात का मि warranty चुका है पुज़म नुंन यह चाहता मैं सितिया मैं अमने नहीं चाहता नहीं चाहता तो आपके बेटे को फासी के फंते से बचा सकता है आए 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 आव खील है जे नहीं जाज है नहीं पर कौन है आप अजी तुम्हें आम खाने से मतलब है पेड़ गिनने से अगर आप मेरे बेटे को बचा सकते तो बचा ले उसके लिए आप जो मांगेंगे हम देंगे सोच लिजे हम तेमत कुछ ज्यादा ही मांगने वाले हैं जरूर देंगे बुली क्या चाहिए रुपया पैसा जमीन जायदार बुलिए बुलिए मुझे एक रात के लिए आपकी बहु चाहिए क्या एक बुढ़े बाप के लिए जवान बेटे की लाश से भारी और कोई चीज नहीं होती अपने इन हाथों की ताकत को समाल कर रखिये वरना अपने बेटे की लाश कैसे उठा पाएंगे अब तो इन कांधों पर शौल भी नहीं रख पाते फिर बेटे की अर्थी कैसे रख पाएंगे वैसे भासी से ज्यादा तकलीफ नहीं होती सिर्फ गर्दन जरा सी लंबी हो जाती है और जबान जबान थोड़ी सी बाहर आ जाती है लेकिन घबराने की कोई बात नहीं है चौदरी साहब आपको ज्यादा परेशानी नहीं होगी किके कफन और लकडियां तो आप खुद बेशते हैं अगर आप अपने बेटे की जिन्दगी बचाना चाहते हैं तो ये रहा मेरा पता और याद रखिएगा परसुम अदालत का फैसला है और कल की रात हमारे और आपके फैसले की रात होगी हमार प्लाँ प्लाँ हमार वे बिदेको बचाने और आपके जिन्दमाने प्लाँ महीं होगी रहलोगी हमारी बुड़ा पे कसार हो नहीं रहाँ क्या रह जाएगा हमारे पास माँ हम इसनी बड़ी सजाम मत ते जौद्री जी आपको पहले से ही ब्लड प्रेशर की बीमारी है आप जरा ख्याल कीजिए वरना मर जाओंगा तो अच्छा ही होगा उचसे भी निदंजन की लाज देखी नहीं जाएगी उसे पहले हैं में जहेद का लूगी मा अब तुह ही मेरे बेटे को बचा सकती है पुझा पुझा अगर तुम अपने पती की जान बचाना चाहती हो तो एक ही नास्ता है तुम अपनी इजघत की बलिचड़ाो ही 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 तुम अपनी आही हे कहने से वापस नहीं मिलती तो फिर अपनी इजद संभाल के रख मर जाने दे अपने पती को लेकिन याद रखना जान भी एक बड़ चली गई तो वापस नहीं मिलती यह भी आद रख निरंजन की मौत के बाद इस खांदान से चितनी भी लाशे उठेंगी उसकी जिब्दार भी तू हो इसे लिए वो गया है है कि वो खाल गई थाएद करण करो तुम्हें क्या चाहिए इस शुरर करें इस्जद या सुहार महंदी तोटी पिसी छनी घुली रची तब रंग लाल हुआ महंदी जैसा हाल हुआ तच पूछो तो नारी जीवन एक महंदी का पूटा है सच पूछो तो नारी जीवन एक महंदी का पूटा है कदम कदम पर इस अवला को हर रिष्टे ने लूटा है हर रिष्टे ने लूटा है सच पूछो तो नारी जीवन एक महंदी का पूटा है इस तरह क्या देख रहे हो हो जिस आग में चलने गई है ना सी आग में भस्म का तो तूट न जाए चूडिया इसकी मंग न सोनी हो जाए अपना धर्म निभाने को चुपचापचली है यह हाए महंदी की लाली का नारी कैसा मौल चुकाती है अपनी अर्थी को जी एजी अपने आप उठाती है इसका कोई दोश नहीं पर भग ही इसका पूटा है कदम कदम पर किस अबला को हर रिष्टे ने लूटा है हर रिष्टे ने लूटा है सच पूछो तो नारी जीवन एक महंदी का पूटा है किसी आपूटा है किसी आपूटा है किसी आपूटा है किसी आपूटा है मुझे विश्वास था कि आपाई और आप आगई इस तरह से मेरी तो जीत हुई जहीं जिए जब उसकी मर्दान गी की जीत हो कि अगर मैं आपको बहुत पसंद आगई थी तो मुझे अपने प्यार में इतना पागल कर देती कि मैं आपके पास भागी चली आती तब आपकी मर्दानगी की जीत थी, लेकिन ये क्या, किसी को सफेद कफन पेना कर अपने पास बुला लिया, ये आपकी मर्दानगी की हार है। हाँ, ये, आप मेरा ये आल्बम देखिये, मैं अभी आता हूं। सुदिया, सुदिया, चलिए बाहर आपका टांगा खड़ा है देखिए आप यहां से बाइस सच जा रहे हैं और कल निरंजन भी अदालत से बाइस सथ रहा हो जाएगा आप फिकर मत कीजिएगा ठीक है जाएए गंगा जलसी पावन है पर किस किस को समझाएगी हर खिड की हर दर्वाजे से एक उगली उठ जाएगी सीता बन कर भी नानी को चेह मिलाना जीवन भर बाहर है रावन की चिंता और घर में है राम कड़ इसकी लाज तो बच गई पर विश्वास कदरपन तूटा है कदम कदम पर इस अबला को हर रिष्टे ने लूटा है सच पूछो तो नारी जीवन एक महंदी का पूटा है बड़ी साफ सुत्री लगरी नहा दोकर आई होगी महंदी टोटी पिसी जनी घुली रजी तब रंग लाल हुआ हुरत का भी इस दुनिया में महंदी जैसा हाल हुआ महंदी जैसा हाल हुआ प्रश्मदीद गवा और पाए गए सबूतों की रोश्णी में यह साबित हो चुका है कि निरंजन चौदरी बेगुना है लहाजा अदालत उन्हें बाईज़त रहा करती है और सितारा पर जोहरा बाई के खून का मुकद्मा चलाने का हुक्म देती है और बाए रहाग जो सुप है अंपटों के खून की बाईजन सबून का मुक्या बाए जन्ड़त प्रफ्सका कौन था वो आदमी कौन वही जिसके पास तो एक राट के लिए गई जी तुकुर तुकुर अब देख क्या रही है कहीं थी या नहीं बोल था गई थी यह बोल तो यह बाग तुझे ज़रा भी शर्म ने आई इसे शर्म क्या आएगी अरे वैश्या भी बाजार में निकलती है ना तो चेहरे को आचल से ढख लेती है पर यह तो ऐसे गरदन उठा कर चल रही थी जैसे कोई किला फतर करने जा रही हो मैंने जो कुछ किया इस घर को और आपको बच्चाने के लिए किया इसलिए भगवान को तरस आ गया और मेरी इज़ट लुटने से बच गई यह उसके घर रात भर रही और उसने इसी छुआ तक नहीं अरे अगर वो इतना ही दूद का धुला था तो रात कोई तुझे अपने घर क्यों बढ़ाया यह मुझे मालूर नहीं और तू उसे कब से जानती है मैंने उसे पहले देखा तक नहीं कोई आदवी रात के अंधेरे में घर आकर ऐसे ही कह देगा कि मुझे आपके बहु चाहिए जब तक कोई पुरानी जान पहचानना हो और हमसे बिना पूछे ऐसे ही चली गई उसके पास गुलचरे उड़ाने के लिए यकीन मानिया मैं पवित्र हूँ छूट मोंती है तू साफ साफ क्यों नहीं कहती कि तेरे पेट में जो बच्चा पल रहा है वो भी नाजायस है खवरदार जो मेरे बच्चे को नाजायस कहा तो आप जो इल्जाम मुझ पर लगा रही है वो नाजायस है या सबूत ह तेरे पास कि तेरे पेट में जो बच्चा है वो निरल जंका है हाँ हाँ दे सबूत अगर आपका बेटा आपसे सबूत मांगे कि वो जिसे बाप कह रहा है सचमुच उसका बाप है तो क्या आप सबूत दे सकेंगी आप दे सकेंगी दुनिया की कोई भी मा इसका सबूत नहीं दे सकती तो फिर मुझसे ही क्यों ये सबूत मांगा जा रहा है इसलिए कि तू यहां से राद भर गायब थी हमने तो कोई ऐसा कुकर्म नहीं किया आप ही कहिए कौन विश्वास करेगा कि कोई राद भर काजल की कोठरी में रहे मान लीजी कि मैंने पाप किया है लेकिन क्या ये पाप पुन्य से अच्छा नहीं जिसे मेरे पती की जान बच गई है रामसादी आववारा बचला तुझे यहां रखकर मुझे अपने कुल और खांदान पर दाग नहीं लगाना चल निकाल यहां से नहीं नहीं मैं इस घर से नहीं जाओंगी अरे तुम घड़ी क्या देख रही हो निकालो इस चुड़ें का वहार चल निकाल इस घर से मुझे आप अपने से दूर मत कीजिए चोटे चौधरी कम से कम यी तो सोचो कि वह मा बनने वाली है तो क्या करूं किसी और के कलंग को अपने मा थेका बना लो थीक हुआ तेरे साथ कुल्टा हरामजादी चल निकाल बहार करो इसे क्या कहा था तुम्हें इस खर से नहीं निकाल दिया न याद रख चौधराइन वो नागिन है जो एक बार टस लिना इसके जहर का कोई लाज नहीं अरे सारी दिये जला दे चारों तरफ उजाला ही उजाला हो तर जाना था मैं वोडाली के जिस से मैं उड़के गई थी वहां लोटकर तो ना था मैंनि हसाती है महंदी, रुलाती है महंदी, बनाती है महंदी, मिटाती है महंदी, बनाती है महंदी, मिटाती है महंदी आपने कहा था ना पिता जी, कि मैं एक बहुत अच्छी बहु हूँ, अच्छी बहु तो वह होती है, जो डोली में ससुराल जाए, और अर्थी में वापस लोडती है, मेरी तरफ देखिये, ये लाश बिना अर्थी के ये वापस चलियाई, पुझा, पुझा पिटी, सॉरी, हम बच्चे को नहीं बचा सके, लेकिन पुझा खत्रे से बहार है, वो अभी बेहोश है, घबरानी की कोई बात नहीं, अजी कहना क्या है, सारे शेहर पे ढोना पिटवा दीजिए, कि बात पक्की हो गई है, ये किसका चुकुन जा रहा है, वालूम नहीं, निरंजन बाबु की शादी तैर हो चुकी है, वह इने पाच लाग कैश दिला रहा हूँ, जेवर और सामान दो लाग का, ऊपर से हाँ, अरे आपका संदी कौन है, जरा ये भी तो बता दीजिए सास जी, शहर के सबसे बड़े अमीर, सेट सूरज मल, दस जुलाई को बारा क्या हथ से जाएगी, चलो उठो जी, आजा बेटे निरंजन, आओ पंडे जी, अरे चलो लड़कियों, लगता है मैं किसी शुब घड़ी में आया हूँ, शायद बंदना बेटी का शगुन जा रहा है, जी नहीं, ये निरंजन की शादी का शगुन जा रहा है, रास्ते से हड़ जाएं, शागुन को जाने दें, अगर मेरी बेटी से कोई कलती हुई हो, तो मैं उसकी तरफ से ख्षमा मांगने के लिए तयार हूँ, मैंने आज तक जिंदगी में कभी किसी के सामने सर नहीं जुकाया, लेकिन आज, आपके सामने सर जुका रहा हूँ, औ के चर्णों में रखता हूँ, अंगाल आदमी की पगड़ी और उसके सर की कीमत, खोटे सिक्षे से ज्यादा कुछ नहीं होती, जैसे अतर को रुई में भिगो कर कान में खोस लिया जाता है न, वैसे आप मेरी भी बात अपने कान में खोस ले, आपकी पुझा मरे तो मरे हमें कोई चिंता नहीं, आगर कफन छोटा पड़ जाए और लकड़ियां कम हो जाए, तो किसी को भीजवा दीजेगा, डान में द बन्ने, चलो मैं पुझा को इस घर में रख लूँगा, एक नेक शर्त है, नेहा भी मेरे साथ रहेगी, और मेरी सेवा करेगी, इससे आपकी शान भी बढ़ जाएगी, मेरी बीबी और रखेल, आप दोनों के बाप कहलाएंगे, समझ में नहीं आता, तो मैं कुट्दा का हूँ, या सुबर, तुम धवाइफ के कोठे पे जाते तो हो ना, वहां एक कोना है, जहां लोग बर्सों से पान खाकर ठूकते हैं, तो उस कोने से भी ज्यादा गंदे हो, ठूकने के लायक भी नहीं, आज हमें पहली बार, बेटी का बाप होने की सजा मिली है, जब छोटे बड़ों पर हाथ छोड़ देते हैं न, तो आस्मान भी इन तक काम लेने की कसम खा लेता है, चलो बेटी, पुजारी जी, आज अदालत में तलाग का केस है, वाँ भाहुरानी पर जी भरकर की चड़ उचाड़ा जाएगा, पैचारे शरीफ लोग हैं, उनकी इज़त की तो, मुसीबत में शरीफों की कभी इज़त नहीं घटती, जला भी डालो सोने को, मगर कीमत नहीं घटती। धर्म पतनी से तलाग दिला कर, मिलोड, निरजन चौदरी की धर्म पतनी पूजा, धर्म और पतनी दोनों के ही नाम पर कलंग है, ऐसी और छूद की बीमारी की तरह होती है जैसाफ, जीती जाकती मौत है वो, और यही वज़ा है कि मैं अदलत से निरजन चौदरी के लिए जीवन दान चाहता हूँ, और यह तभी मुम्किन है, जब इसे उस वेश्या से तलाग दिला दिया जाए। मिलोड, इस से पहले कि इस केस की कारवाई शुरू हो, मुझे इस अदालत से कुछ कहना है। इजाजत है। निरजन चौदरी को पूजा से तलाग चाहिए। हम वादा करते हैं कि जिन हाथों पर उसने महंदी लगाई थी, उन्हीं हाथों से वो तलाग के एक आखजात पर दस्तकत करेगी। लेकिन हमारी इक शर्थ है कि यह केस यहीं खदम कर दिया जाए। मैं उसे इस हालत पर न पहुचा दो कि वो न पूजने के लाइक रहे और न जीने के। हमें इन चीजों से कोई मतलम नहीं रही तलाग की बात तो वो हम कोड से ले लेंगे। मिलोड, ये पूजा से सिर्फ तलाग ही नहीं। भरी अदालत पे उसकी इज़त पर कीचर उचाल कर उससे जीने का अधिकार भी चीनना चाते हैं। और ये इजाज़त मैं इन्हें कभी नहीं दूगा। आप कानून के साथ खेल रहे हैं। आपको तो कानून की रक्षा करनी चाहिए। आज मुझे कानून की नहीं, अपनी आउलाद की रक्षा करनी है। मैं तुम्हें आखरी बार पूछता हूँ, तुम ये केस वापस लेते हो या नहीं। वकिल साब, आप सच कह रहे हैं। बिलकुल सचुद्ध साब इस बात की गवाई देने वाल हैं, कि दीवान साब अदालत की मर्यादा को भंग कर रहे थे और अंकुष चोद्री ने सेल्फ डिफेंस में गोली चलाई। इसलिए चिंता की कोई बात नहीं। अंकुष साब बाहिज़त रहा हो जाएंगे। आरे साब भी मर गया और लाठी भी नहीं तूटी। यह तो सब प्रभू की लीला है। लोग केते हैं कि मुसीवत कभी अखेले नहीं आती। अब बिजरी पुजा कोई ले लोना। पहले उसके पेट का बच्चा मरा। फेर उसका तलोग हुआ। और अब बिजरी के पिदाशी गुजर गए। यह देखो, यह दुलन की साड़ी है। के रहे दुलन के गहने। राम नाम सक्त्य है। राम नाम सक्त्य है। बाबा की वित्याम कोई पराई। छर छर पैती है तस्वन था। तारे को रोए। तावल होरे। छोड़ चली मैं अपना दुला। राचा हो या अलंक होई। सबनी सिर्पर मां नी हा। पैटी, अपने वचनों को जरूर निभाना। जो इसे नहीं निभाता न, वो पाप का भागितार बन जाता है। नहीं, मेरा पती पापी है, राक्षस है। तूज फिरेगा तूज बचन है, संस ससुर मां मां किसे से। मेरे साथ ससुर श्राप है, अभी शाप है। मैं उस घर की मरियादा को मिट्टी में मिला दूँगी। मैं उस घर को पांच बना दूँगी। जहाँ कोई खुशी जन नहीं लेगी। आजबी फिरे का आजवा बचन है। दिहल अक्ष्मिय को आरूप अधरों में। मां दूरके का रूप धरूँगी। मैं उन लोगों को तिल तिल मारूँगी। मैं उनको तबाह वर्बात कर दूँगी। मुझे 40 kg लगडी चाहिए। अपने लिये। हुआ ड़ड भनाने के लिए के झालाने के लिए. झालाने के लिए। अपने पेसे जालाने लिए। पहले से लखड़ी आसे एकठी के प्रूप शबाकेZय। अभी मेरी मर्दे की उमर नहीं है, अभी दो साल पहले मेरे बाप ने दूसरी शादी की है हाउ, फिर तो उनको मबारक बाद देनी चाहिए, का मिलेंगे वो, वो अपने बाप से बिलने गए है हाँ, यानि कि उनके बाप भी जिन्दा है, लगता है कि और खांदान ने आवे हयात पी रखी है, ये पंड़र जी आज कल शादी कराने का दंदा बंद कर दिये क्या अरे उन कमीनों के चक्कर में तो मैं पिट्टे पिट्टे बचा हूँ, क्या चलो चलो लखली वजन करो, अरे तो लो के कैसे वजन कहा है, तुम्हारे बाप दादा की तरह चलता फिरता वजन है मेर बाद दिखाओ तेरे को यह बताओ तुम्हीने वजन की जगा क्यों इस्टेबाल करते हो, यह लोगा रात बर जागते रहते हैं, दिन भर काम करेंगे ना, तो ठक कर जल्दी सो जाएंगे, और फिर उसके बाद, मेरा सपना पूरा हो जाएगा, कहां वो पोट्टे, उनसे बहुत वजन उठाने को लगाई क्या, वो छोटे बच्चे हैं, उनसे इतना काम न को लेओ, कि उनका कचुमबर निकल जाए, पोट्टे सच्मुश्स हो गया है, जाके खुदिछ देख लो, एक मिनिट देखकर आता हूं, सोना नहीं, मेरी शब्बो, मेरी भागमती, मेरी लाट बजार, मेरी चूडियों की दुकान, सच्ची, तो ऐसा पहले कायको नहीं बोले, इससे पहले ये घर, हैदराबाद का छिड़िया घर दिखता था, लेकिन आज, आगरे का ताज महल लग रहा है, शब्बो, बन्ने, मेरा दिल कर रहा है कि तुमको, नहीं, हाथ नको लगाओ मुझको, कायको, आज मैं मजबूर हूँ, आज नको, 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 नको करो जी, हाओ, हाओ, करो जी, मुझे अतीम पर रहम खाओ, खुदा तुमको फल नहींगा, आओ, आओ, समझ गये न, और अभी भी नहीं समझे, तो कहो, कान में बोलू, नको, नको, कान में नको, नको, समझ गया, इसका मतलब आज भी, हाओ, हाओ, मेरा क्या नजीब रहे, मैंने अभी तक सुहाग रतनी मनाई, और उदर छोटे चोदरी को देखो, एक शादी के बाद दूसरी शादी का शगुन लेकर जाने वाला है, अभी वो हल्दी भी मजे से लगा रहा होगा साला कहा दाले बना माना ने जोले, अना रोग कले, बना कंगिना सवारे, चमेली चले मरिया ले ने देरे, कहा डाले ले, मया प्यारे ने देरे, कहा डाले ले इतना डर क्यों गए, मैं तो सिर्फ हल्दी लगा रही थी, कोई कफन नहीं पैना रही थी यह रही वो जेवरों की लिस्ट, जो दीवान सहाब ने दिये थे, और साथ में मांग ठीका भी है, जो इनकी बहन से जबरदस्ती छीन लिया गया था अगर आप लोगों की बहिमानी की नियद नहीं है, तो इनने जल सीजल लोटा दे, वहना हम अदालत के दर्वाजा खटखटाएंगे उन्होंने दिया ही क्या है, जो भी दिया है हम सब लोटा देंगे, वैसे भी बिकारियों के हम कोई चीज नहीं रखते, भिकारी तो खाली हाथ भीक मांगते हैं, मगर आप लोग तो अपने ही बेटे को कटोरीक तरह आगे बढ़ाते हो और भीक मंगवाते हो, देदे बाब आप बेटे के नाम पे, आप लोग तो उन्ट भीकारियों से भी गए गुजरे हैं, लाने थे आप सब पर, चलिए वकीर साथ जाते जाते एक बात सुन लो, आज तुम्हारे बाप के मॉर्डर केस की तारीख है, मैं कोट भी जाओंगा, और वहां से बाइज़त रिहा भी हो जाओंगा आगे के लिए इतना याद रखना, अगर तुम बहनों ने ज्यादा हाथ पैर बाहर निकाले, तो दिवान साब की तरह तुम दोनों को भी खून से नहला कर दुलन बना दूंगा ये द्वार पे खड़े है, और इन्हें हमने द्वार चेकाई नहीं दी, इसलिए इतना नाराज हो रहे है, लीजे द्वार चेकाई पता जी, आपका अत्यारा बहुत खुश है, कि वो आज कोट से रहा हो जाएगा, लेकिन मैं ऐसा नहीं होने दूंगी उसने सेल्फ डिफेंस के कानून का साहरा लिया है, मैं भी उसी कानून का साहरा लूंगी ताकि साब भी मर जाए, और लाठी भी न तूटे विवान साब ने जो कुछ किया, और बाद में जो कुछ हुआ, उस अभी यहीं हुआ, जाज साब आपने विदा देखा था, तो अब बोलने के लिए बचा क्या है, जो गीता पर हाथ रख कर कसम खाओं कुछ ऐसी बाते भी कहनी पड़ेगी, जो इस अदालत में नहीं हुई थी हम ठेरे गरीब लोग, हमारे पास न तो दहेच देने के लिए रुपए हैं, और ना ही वकील की फीस के लिए इसलिए मैं खुदी इस केस की पैरवी कर रही हूँ मैं जो कहूँगा, सच कहूँगा मिस्टर अंकुष, आपको एक वादा करना पड़ेगा, कि मैं आपसे जो कुछ भी पूछूँगी, आप उसका जवाब बहुती शान्ती से दीजेगा शान्ती से ही जवाब दूँगा घड़त मत जाएएगा सुनाने आपकी माँ वैश्या थी मुह सवाल के बात कर आपकी माँ वैश्या थी या नहीं खबरदार में माँ के बारे में कुछ भी बोलातो सॉलिक कमिनी यूर ओनर मेरे इतना समझाने के बावजूद कि शान्ती से जवाब दीजेए जब मैंने इनसे ये कहा कि इनकी माँ वैश्या थी जो एक सच है तो ये भड़क उठे तो बताएए यूर ओनर मेरे पिता दिवान सहाब को उस बब गुस्सा क्यों नहीं आता जब उनको वैश्या का बाप का जाना था वो भी इस भरी अदानत में चीक चीक कर सब के सामने मिस्टर अंकुष आप रिवॉलवर अपने पास हमेशा रखते हैं या नहीं यूर ओनर रिवॉलवर हमेशा अपने पास अक्सर वो लोग रखा रखते हैं जिनके पास बहुत सारी दौलत होती है या शोहरत दौलत तो आपके पास हैने क्योंकि चरस पीने के लिए पैसे भी आपको ससुराल वालों से भीक में मांगने पड़ते हैं अब रही शोहरत की बात तो इतना मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि आधी रात के बार गली के आवारा पुत्ते आप पर भौकते जरूर हो आपके पास न तो दौलत है न शोहरत फिर अपने पास रिवॉलवर रखने की वज़ा क्या है वज़ा ये है कि आप एक घटिया किसम की इंसान है आप घुंडे है तु मुझे घटिया इंसान और घुंडा कह रही है मैंने तो फिर भी कुछ अच्छा कह दिया आपके ससुराल वाले तो आपको कुछ और ही कहते है क्या कहते है वो आपकी सास आपको नामर्द क्याती है, उनका कहना है कि जो मर्ट अपनी कमाई से अपनी बीवी बच्चों को पाल न सके, वो काई कमर्द, वो तो नामर्द होता है, क्या आप झांवित कर सकते है कि आप इस लेहा से नामर्द नहीं है, यो शयट आप, आप उनके जूटन पर पलते हैं इसलिए आप उस वफदार कुट्टे की तरह हो गये हैं जो मालिकों के कुछ कहने से पहले ही भौकना शुरू कर देता है बताईए दीवान साहब ने आपसे कुछ कहा था नहीं चौदी खांदा ने आपसे कुछ करने के लिए कहा था नहीं तो फिर आपने गोली क्यों चिलाएं जो अपनी जिन्दगी अपनी खुशी से जूतन और उत्रन के सारे गुजारता हो वो हर राग पिकने वाली उन बाजारू ओर्तों से भी ज्यादा गंदा और घिनोना होता है मुझे मालूम है कि दुनिया में ऐसी कोई दवा नहीं बनी है जो आप जैसे नामर्द को मर्द बना सके अधालत है यहां किसी को धंगी देना अधालत की मरियादा के खिलाफ अधालत क्यों मरियादा की तैसिल तेरी तो करें दिए निवे निजेन को चौदरी कौन है घ्राइए मेरे साथ ग्रियो चेत्व प्रिया जो यहां प्रिया ट्रिया में जामा बाजत आओ जाओ जाओ रहा को अजान आओ अजर था हो... पुरा मत्मानी पुरानी सासुजी सही चीज सही जगा पहुची जाते हैं कोई कुछ भी करें तेर बहन और भाई लगते हैं मुझे पसाई हो क्या ये बेर की बत्ती जलने देंगे के नहीं अरी बोली शब वो बोली संगम होगा के नहीं पीन मेरी बेने और चार मेरे भाई सादु हीर मेरे अम्मा बाबाजी का माई प्यार का पहारा कर दिया सुने है मेरे तबाड़ा सोचा था के शादी करके एश करेंगे प्यार वाला चेक हम क्या शुकरेंगे बच्चा बच्चा जहरी लगे लाई है जहेज में इहें का है तू बापो के घर से तो इन ससुरों को देखा तो ऐसा लगा जैसे काटों के जाड जैसे जहर के पहार जैसे डेंगू बुखार जैसे पिछू के हार जैसे रावण के रूप जैसे नीम का सूप जैसे दुश्मन ने भी हो कोई फिस बत आहो को तुझे पीटने को दिल कइल करता है उगोचू तुझे पिचने को दिल ov जो मिं मुझे आई लगता है तुझे तिचने को दिल जन्ञता है सात उल्लु पड़े-पड़े, घूरे हमको खड़े-खड़े तच-च मैं कहती हूं सुन्डो अजी काड़ेंगे तंपू यही पे सभी रात भर मुएं मिलने न दे दीदे देखाएं बड़े बड़े कम बखतो कम बखतो फुटो कहीं मिया बीबी को जरा छोड़के खेले का पटी अर्मान दिल में आओ खुशेडू तुम्हे तापों के बिल में खटिया के नीचे क्या है खटिया के नीचे परदे के पीछे क्या है परदे के पीछे खटिया के नीचे भाई परदे के बीछे बहना ये मेरी आँख कितारे ये मेरे घर का गहना हाई ओ रभा मैं क्या करूं कहां मरूं अरे चुप ओ दीदी बोलो ना निकुंदी खोलो ना ये बबलू रोता है बुदू नहीं सोता है कि चिंकी लड़ती है मुझे तंकरती है कि छुटकी दरती है कि देखो चिंदू को खासी आजी है ओ दीदी बोलो ना ये खोलो ना ओ दीदी बोलो ना ये खोलो ना कि नमस्ते सेर्जी आप अंकुष चौदरी के शराद में नहीं आएं शादी की नहीं तारिक निखल वा लें ये शादी अब नहीं होगी तौन सेर्जी हमने जो कह दिया वो कह दिया थीज्य शादी की तैयारी में हमने लाकों रुपय खर्च कियें है उसे जाफ पिरारी में नाक कर जाएगी ऐसा बत कीजिए ये इस नामा जोड़िये मैं आपके हाथ जोड़ता हूँ पाव पढ़ता हूँ हमारी इज़त का कुछ तो ख्याल कीजिए अरे बंडित के कहने पर हमने तुम्हें गंगा जल्स समझा था लेकिन आप पता शला कि तुम गडर का वो गंदा पानी हो जो केमिकल डालने से भी साफ नहीं होता चले जाओ यहां से आज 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 मिलब प्याले प्याले बच्चो अच्छा अच्छा पापा भी चलेंगे बिलकुल चलेंगे रहीम चाचा रहीम चाचा की यह बच्चों को सब आईस्क्रीम खिलाने चाहिए यह बहुत सब्सक्राइए जा पिटेंगे जा चलो सुनिये आप नाश्ता कर लीजिये मैं नहाने जा रही हूं मुझे आपसे बहुत सारी बाते करनी है जिसके लिए यह जगा मुनासब नहीं हम कई और मिलेंगे देखो पुरे एक महिने के बाद मेरी बीवी और बच्चे घर लोटे हैं आज मैं घर से बाहर निकली नहीं सकता मिस्टर राज हम दोनों ने यहां एक रात गुजारी हैं जो शक मेरी ससुराल वालों को हुआ वही शक आपकी पत्नी को भी होगा अपनी पवितता का सबूत न तो मैं दे पाए थे और न आप दे पाएंगे जिस तरह मेरी दुनिया बरबाद हुई उसी तरह आपकी दुनिया भी बरबाद हो जाएगी अगर आप इस बरबादी से बचना चाहते हैं तो ये रहा मेरा पता हूँ है कर दो कर दो एक बात याद रखना अगर तुमने मेरे परिवार में सराभी सहर खोलने की कोशिश की तो मैं तुम्हारी कहानी ही खत्म कर दूंगा खुद तो मेरी जिन्दगी में तुफान बन कर आया और तिनका तिनका बिखेर दिया और आज जब खुद के घर में जरा सी हवा चली तो पत्य की तरह काम गए और रिवॉल्वर निकाल लिया चलाईये गोली चलाईये गोलियों से न तो कहानी खत्म होती है और नहीं पाप मि पादूर हो तो मैं गोलियों से डर नहीं लगता जिस औरत का न भाई हो न बाप न शोहर न समाज वो औरत औरत नहीं रहती लाश बन जाती है और लाश गोलियों से नहीं डड़ती और इन सब के जिम्मिदार तुम हो मैं तुम्हारी बर्बादी नहीं चाहता था फिर पहन थी राधिका वो निरंजन से प्यार कर बैठी और उसे शादी करना चाहती थी लेकिन निरंजन ने उससे ठुकडा दिया और उसने आत्मा हत्या करली बात यह है फई पर बहुत सी लड़किया मरती थी एक ती राधिका उसने तो भया के लिए अपनी जान ही दे दि मैंने अपनी बेहन की चिता पर कसम खाई थी, कि मैं निरजन को कभी शादी शुदा जिंदगी का सुक भोगने नहीं दूगा तुम्हारी वज़े से उन्होंने मुझे बच्चलन आवारा साबित करके घर से निकाल दिया मैं एक बहु नहीं रही, मेरा बाप नहीं रहा, मेरा बच्चा नहीं रहा मिस्टर राजेश्वर, तुम्हें एक बेटी, एक बहु और एक मार तेरों के मुझरिमों सच मुझ, बदले की भावना में मैं अन्धा हो गया था मैं यह सोच भी नहीं पाया कि जो आग मैं लगा रहा हूँ, वो और किस किस को जलाएगी मैं तुम्हारा कुनेकार हूँ पूजा, तुम मुझे जो सजा देना चाहो, दे सकती हो अब मैं हर कीमत पर उनसे बदला लेना चाहती हूँ और इस बार, अगर कोई भी कीमत चुकानी पड़े, तो वो कीमत, मैं चुकाऊंगा रामोतार की बीवी खेंतों पर काम कर रही है, क्या, चलो मैं मिलेओ कि इतनी हिंफत निकल जा मेरे कहते है, ये तो हमारा कहते है, चौधरी जी अरे तुम्हारा था, अब ये मेरा है, राम अवदार ने वीशाजार रुपे का करदा लिया था, जो सूस समेत पचास अजार रुपैं हो गए थे मंने से पहलरे चौदरी जी अरे मैं जूट बोल सकता हूं लेकिन यह कागजा जूट नहीं बोल सकते यह देखिए मुख्या जी यह देखिए राम अवतार के अंगउटे का रिशान देखिए हाँ भागवान कभी माफ नहीं करेगा चौदरी जी ओ चौदरी जी मैं यह पूछ रहा था कि रामाउतार जी की तो तुमसे पढ़ती भी नहीं थी वो तो तुम्हारे दरॉल पर थूखने भी नहीं आता था नहीं था फिर उसने करदा कभी लिया तुमसे और कागजात पर निशान कभ लगाया पीच में मत बॉल कुमाल और बन्ने में भी बीच में बोलते हैं मगर आप उन्हें कुछ नहीं डौटते हैं हां नहीं डाटता इसली कि वह मर्द है तो मर्द है क्या मुख्राजी साले को क् कि राम अवतार एक इजदर्दार आदमी था और हर इजदर्दार आदमी कभी किसी के सामने नहीं हमेशा चुपकर करदा लिया करते हैं क्यों मुख्राइजी जब आपकी बेटी की शादी हुई थी तब आपने भी तो चौदर सब सच कह रहे हैं पंचायती करने आया था ताला इतने भी हमारी बेजदर्दी मत किजिए चौदरी साब क्या करेगा क्या करेगा तो अगर दो दिन के अंडर तुमने नहीं खरीदा तो मैं किसी दूसरे को दे दूँगा अरे तुम भी खामका की दमकी देते रहते हो मुझे अच्छी तरह मालूम है कि इस फैक्टरी खरीदे मौला कोई दूसरा नहीं है अरे आपका खयाल गलत है साई दूसरा गरहात माल के तयार ख़रा है वो तो आप से पहले बात हो गई थी इसलिए दो दिन का टाइम दे रहा हूं दूसरे गरहाक से मिलवाओं खातरी कर लो अनसाई ज़र बाहर हां ना यह तो अभी पूरा पेइमेंट देने को तयार है लेकिन मैंने आपको जबान दी है इसलिए दो दिन दे रहा हूं और बिजनिस में जबान की बड़ी कीमत होती है अने आप दोनों एक दूसरे को हलो भी नहीं बोला आपको दो दून के अंदर पैसे मिल जाएंगे साहीं आपको देखते ही निरंजन की आखों में खून उतर आया था और उसे देखते ही पुझे अपना खून यादा गया था उसका मूर देखकर तो ऐसा लगता था जैसा वह आपको मारी डालेंगा यह काम तो वह पहले ही कर चुका है दुदानी अब तो उसके मरने के दिन हैं अब तो उस फैक्टरी को खरिना ज़रूरी हो गया है वो भी उस फैक्टरी को खरिना चाहता है कौन वही जिसके पास पूजा गए थी मैं उसके पास वो फैक्टी नहीं जाने दूगा ये मेरी मान का सवाल है तु चिंता क्यों करता है बेटा अपने बेते का मान रखने के लिए एक माँ कुछ भी कर सकती है ये रहे 10 लाक रुपे तेरे पिता जी को ये मालूम नहीं पढ़ना चाहिए कि हम लोगों ने पैसे निकाले परना वो जिंदा ही चिता पर लेट जाएंगे ये रहे 10 लाक रुपे कैश और ये रहा बैंक का 20 लाक रुपे का चेक पैमेंट पुरा हो गया हो गया साइं बिल्क मिस्टर निरंजर बहुत बहुत मुबारक हो अड़े बहुत चिलेशन आप यह बताइए कि आप यहां रिपोल लिखवाने आये हैं यह आंसू पच्वाने अगर तो आंसू पच्वाने आये हैं तो यह लीजिये रुमार पूचिये आंसू और दभा हो जाएए यहां से नहीं नहीं मैं तो रिपोर्ट दिखाने आया हो जी मैं इसी चौरी से 10 लाक रुपे चौरी हो गएं मैं कंदाल हो गया हो जी इक कंदाल बस बस चिंता मत करो इतना याद रखो मियां चिंता और चिता में एक चिविंदी का फरक है अगर आपने इनको 10 लाक रुप्र दिलवा कर से छुड़कारा नहीं दिलवाया तो यह चिता पर लेड़कर अपने जान दे रहें मरने की तब सोचना जब घर में पैसे हो गौन्रा शराब भी ठीक तरीके से नहीं होगा और आत्मा को शांती भी नहीं मिलेगी जी अफिकर है किसी पर शक है कौन्जी वारू ए बीचकी म करना कि अरे दो गोले दुका में जारूर इसने ही चुराय होंगी ए चल फोट चल दिकाल मेरी को लिया नहीं है ना हाँ हाँ बिल्लू तेरा नाम है हाँ मेरा ही नाम है तो चल जी बहुत बड़ा रामी इसलिए तो मेरी मार खाता ही गूंगे भी हो हो हम रीगाने लगते है कितनी किलो दिया चाहिए रुप्या कहा है सर इसे मत मारिये सर तो क्या इसका चुमा लूँ मेरी एक बात सुन लिजे सर टीवी सीरियल महा भारत तो आपने देखा होगा भीश्म पितामा की मौत की वज़े एक चक्का था आपका नाम भी भीश्म है और ये एक चक्का इसलिए कहता हूं कि प्यार से काम लिजे मेरे लाल ये प्यार करने की कोई रुमांटिक जगा नहीं है ये पुली स्टेशन है पुली स्टेशन समझे आज कल बहुती भी देखता है जा ओ चोदरी साब थाने में सर ले आना जुरूरी था क्या तो अपने सर को कहा रखू लेकिन सर आप टकले कब से हुए ओ चोदरी साब ये ट टकले का सर है ना कुस्से का सुच बोड है सुच बोड जिसके चोबीस बटन आपने दबा दिये हैं शुकर करो आप बच गए क्यूंकि आप भी तो टकली है ना लेकिन मैं उस साले को नहीं चोड़ूंगा अब बता तुने रुपय लिया या नहीं नहीं मैंने कुछ नहीं किया बगवार की सब्सक्राइब कुछ नहीं किया ये जूट बोलता है इस्पेक्कर तू ऐसे नहीं मानेगा नहीं मैंने चोड़ नहीं किया निरंजन बाबू आप यहां जी आज मेरी फैक्टिका महरत है तुम यहां मंदर का दुवार पूजा क्ले खुला रहता है लेकिन मेरे घर का दर्वाजा तुम्हारे ले कभी नहीं खुलेगा वो घर नहीं किराय का मकान था मेरे लिए जब रहने की कीमत नहीं चुका सकी तो निकाल दी गई हर एक की जीवन में कुछ न कुछ सालुक ले बनवास का समय आथा है और इसे तो काटना ही पढ़ता है ओ तो तुम यहां बनवास काटने आई हो हाँ तो काटी रह ओ इसलिए कि तुम्हारे बनवास का कोई आंखत नहीं होगा क्या इसलिए की मेरा राम ही रावन है मैं कि-षी कार राम नहीं और नहीं राम बनना चाहताम हिए दुन्याराम ली узнаção नहीं महा भारत है यहाँ जीतना ही धर्म है और किसी भी कीमत पर जीतने वाले अक्सर जीत कर हार जाते हैं लेकिन मैं कभी नहीं हारूंगा आपकी बारात मंडप से वापस आ गए कलपिता की साड़ी सफेद हो गई आपके बाप की पगड़ी उच्छा ली गए क्या कर लिया आप में तो तुम यहां बनवास काटने नहीं बदला लेने आया हो देखता हूं तुम बदला कैसे लेती हो पाप का घड़ा अगर भर गया हो तो इसमें कंकर मारने की जरूरत नहीं पड़ती वो घड़ा खुद ही फूट जाता है चोटे चौधरी और अज जब तक रोती है तभी तक कमजोर होती है आज मेरा सपना पूरा हो गया है यह सपना कभी पुरा नहीं होता है कि अगर मेरी माने मेरा साथ ना दिया होता है यह इंगार में ही मेरी इतनी तारीफ कर रहा है नहीं कहिए ही क्या है बस चौधरी जी की टिजोरी से दस लाक रुपे निकालकर इसको दे दिये और क्या क्या आप लोग भी कमाल करते हैं एक ही घर में रहकर एक दूसरे की चरह करते हैं और जूटी रपोर्ट लिखवा कर बचारे बिलू को पिटवा दिया जानते हैं आप लोगों पर उल्टा केस चलेगा और तो पुलीस भी आप पर चार्ज लगाएगी अब तो सिर्फ आप लोगों भगवान ही बचा सकता है कि यह क्या है आप ही ने कहा था ना कि अब सिर्फ भगवान ही बचा सकता है हाँ मैंने कहा था है कि असरी है आपको भाषा का इन बहुत अच्छा है आप कोभी भाषा का इन बहुत अच्छा है उ तो है है आछंग तो हम चलते हैं जैन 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 मुखिया जी मेरे बेटे बिल्लू को बचा लीजिए अब तो आपको भी मालूम हो चुका है कि वो चोर नहीं याद क्या है पुलिस से किशी को बेज़द करवा की पिटवा दे दे ये तो सरा सर जुल्म है मुखिया जी आज आपको इंसाफ करना पड़ेगा यहां की पंचायत जब यहां की माओं को यहां के बेटों को यहां की बेटियों को इंसाफ नहीं दे सकी तो आपको क्या इंसाफ दे पाएगी बताईए मुखिया जी चौदरी परिवार के ताल पर यहां का समाज कब तक हो गया है मुख्या तुम लोगों ने गाव में यह पंचाती विचाती क्या लगा रखी है चला पूटा यहां से अदब से बात कीजिए यह कोई का कोठा नहीं गाव की पंचायत है कौन हो तुम फिलहाल सवाल सिर्फ मैं पूछूंगी यह जानते हुए भी कि निरंजन अरवाही नहीं की और निर्दोश बिल्लू को मार पीटकर हवालात में बन कर दिया इसलिए के उनके घ्राफ इसीने लिखवाई तुम एक्शन गैसे लेता मैं लिखाती हूं कंप्लेंड लिखिये ऐसी कंप्लेंड मैं नहीं लिखता ठाने में जाकर हवालधार को लिखवा जाब यूर अंडर अरेस्ट गाउंवालों का प्रेशर है एक दिन के लिए आपको गिर्फतार करना ही पड़ेगा कैसी लगी नई सुसुराद सिग्रिट जला लीजे थोड़ी शांती मिल जाएगी निरंजन बाबु आपने जो आग लगाई है वो फूक मानने से नहीं बुझने वाले बोले जो बोलना है आज तेरा वक्त है कल मेरा वक्त भी आएगा वक्त आएगा आप तो कहते थे की वक्त आता नहीं लाया जाता है लगता है अंदर से बहुत तूट गए है छोटे चौदरी चाहे जितना भी तूट जाओं जमानात पर तो छूटी जाओंगा फिर ऐसी आप लगाऊंगा जिसे बुझा कर मुझे जरूर शांती मिलेगी एक बात याद रखिए छोटे चौदरी जिंदगी का खेल जल्दबाजी से नहीं खेला जाता जो खेलते हैं वो अनारी होते हैं और जो अनारी होते हैं वो अपने ही पाव में कुलाडी मार लेते हैं क्या पानी लाओं आपके लिए एगलास चलाप अरे आग लगे उस इंस्पेक्टर को, मेरे बेटे से पैसे भी खा लिया और उसे गिरफतार भी का लिया, फगवान करे मरने के बाद उसके मुँ में आग देने वाला कोई ना हो, उसके लाश को चील को हुआ, एक कुट्टे नौच नौच के खा जाए, खच खच कीना लगे अरे खवरा मत भागए मन सब ठीक हो जाएगा, अरे क्या ठीक होगा खाक, सामने उस मनूज का चेहरा जो नजर आ गया, अरे सब इसी का किया कराया है, इंस्पेक्टर के अंदर इसी वे जहर भरा होगा, जहर तो नागिन के पास होता है, हम इंसानों के पास तो सिर्फ कमी निए? देखो जी देखो ये मेरी ससुराल है, कहते हैं लोग के दाल में है काला, लेकिन यहां तो खूरा घोटाला, सारे गे सारे ही दाली ये दाल है, ये मेरी ससुराल है, अरे लड़के की शादी मेरा मड़ा दाए, करे हम सामा, धीरे धीरे होता शुरू, मेरे निकात करे द्रामा, घर में दुलहन जब आती है, कितने शगुन मनाते है, पहले फूलों की बारिश करे, फिर ये बिजने की राते हैं, इससे बहु के लेकर हो, परती है हर नम बेटे के दौर, घर को बना लेते हैं ये, एक महा भारत का मैंदान, और यहां पर मिलता है सड़ा हुआ माल, अरे करते है लड़की का जीना ये मुहाल, ये खोटे कर्म है करते, नहीं भगवान से डरते, पारी पर सी, खटन गया सी, खटके ले आया खास, किना जंगा ओंदा जे मावर की मुंदी सास, तेक मैं चूड बोल लया, तेक मैं कुफर तो लया, तेक मैं जहर घोल लया, मैं कोई ना बैए कोई ना बने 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 जब जब स्टोंप अटे कोई तो सिर्फ बहू क्यों चलती है दरिया या कोई में ढूब के सास ननत नहीं मरती है पैसे की हाथ इरस के माँ पाक को खा जाता है ये है कि इस पराई इसमें कोई करस नहीं खाता है लगता है के बहुशक्त में ही शायद कोई गल्ती है जरिये ननत साथ देखो ये कह की और मन्थरा है सत्र भी कम नहीं रखती भर ये दुर्यों धन की तरहा है देखे की जान बचाने को बहुशक्ता लगाते हैं इन्हें ये खबर नहीं है के ये कितने पाप कमाते हैं कहत कबीरत नोबाई सादो कनी का फल पाएगा बोया पेड पफुल का तो फिर आम कहां से खाएगा हाथ उठा कद परवाले से मां को मैं यही ही दुआ ऐसा किसी के साथ नहीं हो जैसा इसके साथ हुआ सुनो नारियों जुल्म न सहना याद रहे मेरा संदेश अगर जरूरत पड़ जाए तो अगर जरूरत पड़ जाए तो धर लेना चंदी का फेश मुझको सताए अब किसकी मजाल है यह मेरी ससुराल है देखो जी देखो यह मेरी ससुराल है कहते हैं लोग के दाल में काला लेकिन यहां तो फूरा घोटाला सारी की सारी ही काली यह दाल है यह मेरी ससुराल है यह मेरी ससुराल है जाके पूजा से मिल गए आज कोई काम करने वाली भी नहीं आई मरने के लिए अरे नहीं आई तो क्या हुआ हम कोई लंगड़े लुले थोड़ी है कल्पिता चाह तुई वह बर्तल धोड़ाई करें कि मत nh पनिए अरी रे से को है अरे वाली नहीं चुप स Zusammen आगार अंवीशती स्वास्थी बहुत रू रहा है मताने क्या बाथ है अच्छár च्छ शुप स्पशा में आखिता अरी आजूनुल बाजी भी खादें आय हाय चाद्राएन ये उमर मा अकेली ही बट्टन होने बढ़ गए अपसोच पर तुम कर भी का सकती हो तुम्हारे घर मा गंदा बरतन भी तो बहुत है एक बात कहते हैं चाद्राएन वा इससे अपना काम खुद ही कर लेना चाहिए अपना काम करने से ताहोवत है सहद भी अच्छी रहती है और रात को नीम भी बड़ी बड़ी आती है है ना चाद्राएन अच्छा अब चलते हैं पिता जी बोल पिता जी मैं ससुराल जाना चाहती हूं अकल दे से आई जल्दी जा पर खाली हत कैसे जाओं अरे भीग मांगती जा क्या मतलब मतलब ये कि मा बेटी ने मिलकर मुझे कंगाल बना दिया है अब तुझे कहां से तू सुवह से चौद्राएन ने कुछ खाने के लिए भी भीजा है ह। ये लो सेट जी खीर खुश्बू तो अच्छी है बहुत अच्छी है ये ले लो पिता जी खीर तो बहुत अच्छी है किसने भेजी इतनी सारी खीर आपकी बहुने तू जुट बोल रहा है वो क्या है कि बहुरानी दूद्ध खरीद कर बोली कि बनने में इसकी खीर बना दो लेकिन एक कुट्टा ना जाने कहां से आकर टाम उठाकर उसमें पिशाप कर दिया मैंने उससे पूछा कि इस दूद्ध का क्या करूं बोली दूद्ध को बर्बाद नक्को करो इसकी खीर बनवाकर ससुजी को बिजवा दो मुझे उसकी बाद मानने पड़ी क्या इस पे कुट्टे का पेशाप है हाँ यह क्या आपने अब क्या हुआ इस हाट डी में मेरी छोड़ी शादी पेशाप करती थी क्या निकल जा मेरी दुकान से हट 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 चौद्राइन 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 मैं अभी बहरी नहीं हुई जो इतनी जोर से चिला रहे हो तुमने आज दिन में खाना क्यों नहीं बेजा यहां बरतन कौन धोता तो मां बेटे की वज़े से तो यह हाल हुआ है कि आज गाम का एक आदमी भी हमें पानी तक देने को तयार नही तो यहां नहीं थाना क्या बताओं यह पूजय लेकदाओं वालों के साथ मिलकर हमें कितना सताया चुप रहों नहीं मैं चुप नहीं रहोंगी मैं तुम्हारी तरह थोड़ी हूं कि कुट्टे के पिशाब वाला खीर मज़े से खा गए और चुप रहे गए और यह कौन से तीर से यात्रा से आया है जेल से आ रहा है अरे तो इसमें मेरे बेते का क्या दोश है जो भी हो सबीसी के करवों का फ़ल है बाबूजी दूसरे की बहन पर ना तू जल्म करता और ना भगवान तेरी बहन को विद्वा बनाता बाबूजी तुने एक बाप हो बच्चे को पेट के अंदर ही मार दिया था यह उसी पाप का फल है कि तेरे सामने तेरी भेन का बच्चा जिंदकी भर अपने बाप के लिए तडपेगा बाबु चले जवानी में थोड़ा गुसा तो आही जाता है मैं तो पहले ही कह रही थी चुप रहो चुप रहो यह तुमने कब कहा था ठीक है नहीं कहा था तो आपको तो चुप रहना चाहिए था उठो उठो काम ही ऐसा करते हो कि कुटा भी मूँ चाट ले बाबुजी बाब के साथ बड़ी हमदर्दी जता रही है दिन में जब खाना पकाने और बर्तन धोने के लिए मैं तुझे ढून रही थी उस वक्त कहा गई थी मतल गश्टी करने मा में मुन्ये को दूद पिला र रही तू बटाती रही चुप होजा चौद्राइन अरी ये क्या मेरा हाथ बटाएगी शादी के बाद ये बोज बनी रही मुझ पर यहां पड़ी-पड़ी खत्मल की तरह खून चूसती रहती है और क्या करती है मां तुम ये भूल गई कि मेरे पती ने इस घर के लिए लगेगी सूवर तो सूवर ही कहलाएगा मां मैंने तुमको चुप रहने को कहा भी था मेरी कौन सुनता है काम ही ऐसा करती हो कि कुट्टा भी मुझ चाट ले अधो अधो रोमा चौद्राइन कुट्ट्य आपस में रूट्टी के लिए जगड़ा करते हैं आग में तब जगड़ा करता है जब वो हार जाता है लेकिन मैंने अभी हार नहीं मानी मैं अपने हारी हुई बाजी को चीत कर दिखला दूंगा चौद्राइन हाँ गलतियां तो इंसान से होई जाती मेरे परिवार वालों से भी गलतियां हुई है सो उनकी दर से मैं माफी मांगने से क्या होगा बिल्लू तो अभी तक जेल में है वो आज रहा हो जाएगा मैंने अप्रकेस वापस ले लिया है यह आपने बहुत अच्छा किया चौद्री साहब हर साल की तरह इस साल भी दुर्गा पूजा धूमधाम से मनाएंगे उसका पूरा खर्चा मैं उठाओंगा मैं और मेरे परिवार वाले ड्रामे में हिसा लेंगे कि अच्छान च्छान सज्जनों चूंकि दुर्गा पूजा का समय आ गया है आज हम द्रौपदी चीरहरं का ड्रामा प्रस्तुत करने जा रहे हैं कि चलो तुम्हें रिया किया जाता है कि सर वो जा रहा है जरा उससे प्यार से बात कर लिजिए तुम फिर वही राग अलापने लगे सरा भूलिये मत कि आपका नाम भीच में है और वह एक छक्का हुआ है दुर्योधन हूं दुर्योधन मैं कोई भी बाजी नहीं हारता तुम लोग दुरोपदी को बली भाती पैचानते हो हां भ्रातास्त्री वही मनमोनी गजगामनी मेरे के नैंडी दस्वंती और लाज्वंती है जाओ उसी दुरोपदी को शीगर ही प्रस्तोत करो जो आग्या भ्रातास्त्री अन्या है ये घोर अन्या है महराज आपको कुछ दिखाई दे रहा है महरानी महराज मा को वैसे भी बेटे की बुराई दिखाई नहीं देती मुझे भी कुछ दिखाई नहीं दे रहा है दुर्शासन तुम शिदिल क्यों पड़ गए हो जाओ आगे बढ़ो देखते क्या हो यही उचित समय है जब तुम अपने अपमान का बदला ले सकते हो इतिहास साक्षी है ऐसा शुबव सर बार बार नहीं मिलता यह गोर अन्याय है अन्याय करना भी कभी कभी न्याय है भीश्म पिता मा दुर्शासन कहीं आइसा ना हो के शिकार हाथ से निकल जाए वरना कहीं मुझ दिखाने के योग्यों नहीं रह जाओगे जिस कहानी का आरम क्या है उसका अंध भी कर डालो देखते क्या हो उसके लंबे केश पकड़ लो जटका दे कर समीन पर गिरा दो सब भूल जाओ सिर्फ वो च्छनी याद रखो जब अपमान की धदकती वी ज्वाला में तुम चले थे इसका सारा गर्व दर्पन की तरह चूर चूर कर दो महराज महराज घोर अन्याय कैसा बड़ों की सजा छोटों को भूग तो नहीं पड़ती है कि महराज हस्तिनापूर की मर्यादा लुट गई कोई बात नहीं लुट जाने दो हस्तिनापूर तो बच गया मैं उसका खूंड कर दूंगा इंस्पेक्टर साहब कोई खास बात नहीं है लगता है मेरी बेटी भूट से डर गई है आप चलिए मैं बाद में मिले आऊंगा आईएगा जुरूर जी जी चलो भूट वूट का तो एक बहाना है मुझे तो पूरा शक है कि उसकी इज़त पर किसीने हाट डाला है तू थी वहां तूने कुछ देखा क्या जब नहीं देखा तो कैसे बोल दिया कि उसकी इज़त पर हाट डाला गया खबरदार जो ऐसी बात अपनी जबान से निकाली तो मुख्या की बीवी होगी तो अपने घर में मैं तेरी जबान खीच लोगी हाँ बिल्कुल ठीक कहा चौद्राइन तुमने अरी मौसी जब तू वहाँ थी ही नहीं तो तुझे कैसे पता चला कि उसकी इज़त चली गई हाँ बहुत गलत बात करते हो तुम लोग लेकिन चौद्राइन जब तुहार बहू उँ आदमी का घर मा गई थी तब तुम भी तो वहाँ नहीं थी तुमको कैसे पता चला कि उखीच चली गई चौद्राइन की बात ठीक नहीं है अपनी आउलाद के किये पर तो मखमल का परदा और दूसरे की अवलाद अगर हीरा भी है तो उसे बेकार कच्रा कहकर पूरे गाउं में दुनिया में धंडोरा पीतना चैह मैं अपने दुश्मनों को अनाश करने के लिए साल में एक बार हवन ज़रूर करवाता हूं कि मैंने भी कसम खाई है कि बिल्लू की लाश देखने के पाथ ही वंदना का चेहरा देखूंगा तारे फसाद की जड़ तो है यह हर बात घूम फिर कम बुझपर ही क्यों चलिया आती है इसलिए कि तुम्हारा यह फैसला था ना तक द्रौपदी चीरहरन करेंगे हो गया न इनका तो हमसे ज़्यादा बुरा हाल है वह कैसे अरे मेरी बेती का चीरहरन तो चक्के ने किया मगर इनका चीरहरन तो दो टके की छोक्री ने किया वह भी पूरे गावालों के सामने जबकि पुलिस की वर्दी भी पहने हुए थे राम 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 उसने थपड़ भी मारा तो बहुत जोर का मेरा नाम भी भीश्त में है उसी दिन मैंने भीश्त में परतिक्या की कि मैं भी उससे बहुत भी भ्यानक बदला लुगा हूँ हानेदार साब बदला तो हमें भी लेना है उससे और ऐसा बदला जिसमें आग भी होगी और धुआ भी आप चिंता मत किजिए तो फिर आप बिल्लू की चिंता छोड़ दें मैं उस साले को टपका डालूंगा जब प्रिश्मन का बटवारा हो ही गया तो जल्दी सुनका निप स़घा आप भूलगे कि आपका नाम भीश्म है एंग और आप यहीं भूल गे के महाबारत में भीश्म की मौत कीवज़े क्या थी सर भूल जाएए उस चक्के दिल्लु को और चलिए वापस ठाने चलते हैं सर साले तुर बिल्लु के बारे में तु ऐसा बोला है जैसे रह does नहीं कोई सूप्री डेंडरर पुलीस शर्थ नहीं सर उतार ने सर उतार सर सर रुख जाए सर लगता है इनकी मौत का समय आ गया यह कबाब में हड़ा कहां से आ गया बंद करो यह सब गाहे को बंद करें अरे शादी ब्यां में आदमी नाचेगा गाएगा नहीं तो क्या मातम करेगा ए चमपा चल बजारी बजा ज्यादा नातक मत कर मुझे मालूम है कि तू अंदर से क्या है और बाहर से क्या है अब चल्ड देखो जी धक्का मारो या मुक्का जब तक कि पूजा दिधी मंदिर से नहीं आएगी हम कहीं नहीं जाने वाले हाँ पूजा दिधी पर बहुत घबंड है ना आज तुमसे भी बुरा उसका अंजाम होने वाला है पूजा जाओ पूजाओ मेरी शकल गौर से देख यमराज से मिलती है जल्दी से मेरी नजरों से दूर हो जा वरना गोली मार दूंगा जाओ जाओ झा झाओ घुवा जाओ प्लाप ब करो कर दो, कर दो, कर दो, कर दो. कर दो, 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 क घर की लकड़ी घर का कफन सस्ते में काम हो जाता तुझे तो बहुत पहले ही जिन्दा चला देना चाहिए था अच्छा करती हां इस तरह सुहागन तो मरती हाए हाए देखो तो मुझे कैसे फूल जड़ रहे है अभी से मनने का जगा भी डर नहीं आप लोगों ने तो मुझे पहले ही मार दिया था आज तो सिर्फ जलाने की रसे मुझे करेंगे शुना है तुमने अपने बापकी चिता के उलटे फेरे लगाया थे और अमने बर्बाद करने कि कसम काय थे आज हम तेरी हुम्हन प्ывать पेरे लगाएंगे चल्दी कर दीदी मैं आपके आगे हाथ चुलती हूँ मेरी दीदी को मत मारी है तेरी दीदी तेरे सामने मरेगे समझे मैं भी अपनी दीदी के साथ जानने दूंगी तू तो जिन्दा रहेगी और मेरे पास रहेगी मेरी रखेल बढ़कर नहीं कर दो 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 जए दूगें मां, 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 जए दूगें मां कि नमक्ख अराम तू अभी तक जिन्दा है कमी ने इंस्पेक्टर से तो बच गया लेकिन मुझ से नहीं बचेगा तो जाने भी दो छोटी चौदरी बात आगे मत पड़ाओं वरना ये गाउवाले कहेंगे कि आपके सामने नाचने वाला लॉंडा आपका चीचाजी बन गया ये क्या पूजा जिदी? जिन्दगी लूटने वाले से ज्यादा कमीना इज्जत लूटने वाला होता है निरंजन बाबू किसी ने आपकी बहन की इज्जत लूटी तो उसके लिए मौत की सजा जबकि आप खुद दूसरे की बहन की इज्जत को इज्जत नहीं समझते क्या आपके लिए भी मौत की सजा नहीं होनी चाहिए? नहीं एसा मत करो मैं तुमारे आगे हांट जोड़ते हूँ मेरे बेटी को बढ़ कर दो niceillin ka दोर सिर्फ रिपना ही है मेरे हाट बाथ मंता राऄ तुभी जो सजा देए बी मुझे दो मैं तुम्हें पावं पड़ते हूँ इसे चोड़ दो, मैं तुम्हेरे आगया हाथ चोड़ती हूँ, तेरे बिटी को माज़ कर दो अब क्यूं रो रही है, तु तो नागन है, तो फन मार कर खड़ी हो जा, और दस ले मुझे, दस चोड़ दे मेरी मा को अब आशू दिखा रही है, जब मुझे चिता पर लेटा कर तेल चिरका जा रहा था, जब मेरी बैन को रखेल बनाने की बात की जा रही थी, उस वक्त का गय थे या आशू, का गय थी तेरी ममता, गिर गिर कित्रा रंग बदलने वाली और तो खबरदार छोटे चोड़ी, आता है, तो उपर वाले का इंसाफ होके ही रहता है, तो ये मामलत छोड़ दे उपर वाले पर, हमने जैसा किया है, वही इंसाफ करेगा, ये भी तेरी एक चाल है नागन, लेकिन मुझे उपर वाले पर पूरा भरोसा है, कि वो सही इंसाफ करेगा और जरूर करेगा, ये ल रुक जा चोटे चादुरी चोटे चादुरी रुक जा में जाओ में जाओ कि जाओ कि जाओ कि झाओ आओ मार्फ कि अपिए कि अपिए कि अपिए कि अपिए कि अपिए पती नाम परू कलंक में समय ने ये बतलाया है शादी एक पवित्र बंद में है आज कमज में आया है नारी सक्यम शिवम सुन्दरम और सभी कुछ जूटा है कदम कदम पर इस अबला को हर रिष्टे ने लूटा है महंदी तूटी पिसी छनी घुली रची तब रंग लाल हुआ महंदी जैसा हाल हुआ महंदी पुली युली तूटा झाल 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 झाल